congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष चुनाव को लेकर नॉमिनेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। इस वक्त हम congress हेडक्वार्टर में मौजूद हैं। हमारे साथ हरियाणा प्रभारी विवेक बंसल मौजूद हैं। सर, आ, किस तरीके से देखते हैं नॉमिनेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, तमाम जो बड़े नेता हैं वो अब नॉमिनेशन करते हुए नजर आएंगे 24 तारीख से, क्योंकि डेट थी नॉमिनेशन की। सर
देखिए, ये एक खास तौर से मुख्य रूप से मैं कहना चाहूँगा, जो नामांकन की दृष्टि से जो भी हर कोई स्वच्छंद है, हाईकमान ने पूरा सबको ये कहा है कि जो भी लड़ना चाहे वो स्वतंत्र है। तो ख़ास तौर से विपक्ष की पार्टियों को ये देखना चाहिए कि कितनी आंतरिक जो स्वायत्तता है इस पार्टी में कि कोई भी व्यक्ति चुनाव लड़ सकता है। उसके सापेक्ष आप देखिए, भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष मनोनीत होते हैं, कोई चुनाव नहीं होता है। तो इससे बड़ा कोई संकेत हम लोकतंत्र में हमारा विश्वास है। अगर हम राहुल गांधी जी लोकतंत्र को लेके बार-बार कट कटघरे में खड़ा करते हैं आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी को, तो हम इस चीज़ को भी सुनिश्चित करते हैं आदरणीय राहुल गांधी जी और हमारी राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीमती सोनिया गांधी जी कि congress party में आंतरिक लोकतंत्र हो और हर कोई चुनाव लड़ने के लिए स्वतंत्र है।
चुनाव की प्रक्रिया शुरू चुकी हो चुकी है सर। हरियाणा में सर्वसहमति से प्रस्ताव भी पास हो गया है। चाहते हैं कि राहुल गांधी कहीं ना कहीं अध्यक्ष पद की कमान को संभाले, पर राहुल गांधी ने अपनी स्थिति स्पष्ट कर दी है कि राहुल गांधी नहीं इस कहीं ना कहीं माहौल में ढलेंगे, इस अध्यक्ष चुनाव में उतरेंगे। गांधी परिवार से अलग कहीं ना कहीं इस बार का जो उम्मीदवार होगा, इस बार का जो अध्यक्ष होगा, वो देखने को मिलेगा।
देखिए, अब सिर्फ haryana congress ही नहीं, आप प्रदेश के हर ही हर प्रदेश congress कमेटी के जो कार्यकारिणी है उन्होंने अपनी इच्छा जाहिर की है और एक सर्वसम्मति से प्रस्ताव पारित करके भेजा है कि राहुल गांधी जी इस पद को सुशोभित करें और स्वीकार करें। पर आदरणीय राहुल गांधी जी का सोच है कि जो भी है उन्होंने इस इस सुझाव को, इस सर्व इसको मानने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा कि कोई भी व्यक्ति आए गैर गांधी परिवार से, तो ये उनकी स्पष्टता दर्शाता है कि वो पार्टी के लिए कार्य करना चाहते हैं। और, और आप देख ही रहे हैं सतत रूप से जिस तरीके से वो पदयात्रा को लेकर चल रहे हैं, वो एक बहुत बड़ा स्पष्ट संकेत है लोगों के लिए कि राहुल गांधी जी का इरादा अटल अडिग है और जो विपक्ष की नीतियों का, का जो खुलासा करने के लिए, उसका उस पर का पटाक्षेप करने के लिए वो निकले हैं।
bharat jodo yatra की हम बात कर लेते हैं सर। एक आखिरी सवाल, काफ़ी राज्यों में होकर हरियाणा गुजरेगी, हरियाणा में किस तरीके की तैयारियां हैं, किस तरीके का रिस्पॉन्स सर जनता की बात करें, कार्यकर्ताओं की bharat jodo yatra को लेकर देखने को मिल रहा है सर?
देखिए, बहुत अच्छा सब हर तरफ आप देख ही रहे हैं कि जिस तरीके से एक जन सैलाब राहुल गांधी जी के पीछे चल रहा है और राहुल गांधी जी भी जिस तरीके से अथक प्रयास कर रहे हैं और बिल्कुल आ, एक महीना होने को आया, वो जिस तरीके से निकले हुए हैं वो एक अपने आप में स्वागत योग्य है और जनता से जुड़ाव हो रहा है, जनता से संवाद हो रहा है, हर वर्ग के जो का जो समाज का व्यक्ति है उससे उनका संवाद हो रहा है, उनकी समस्याओं की व्यक्तिगत रूप से जानकारी ले रहे हैं। तो एक ये स्वा-, स्वागत योग्य कदम है और ये एक जिसे कहते हैं राजनीतिक, राजनीतिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण और एक बहुत एक राजनीति को बदलने वाला कदम होगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर Khabrain Abhi Tak से बातचीत करने के लिए। तो congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष के चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। आज से congress के जो भी उम्मीदवार हैं वो नॉमिनेशन कर रहे हैं। देखने वाली बात होगी कि congress के, आ, के अध्यक्ष का ताज किसके ऊपर सजता है। तमाम जो बड़े नेता हैं वो भी नॉमिनेशन करते हुए नजर आएंगे। कैमरामैन जस्सी के साथ राजा पटेल, delhi, Khabrain Abhi Tak.